So now I am discussing factors affecting human development. वो कौन से फैक्टर्स हैं जो कि Human Development के ऊपर असरअंदाज होते हैं पॉजिटिवली और नेगेटिवली। तो ये सबसे पहले जो इसमें फैक्टर्स में आएगा वो है जी हेरिडिटरी फैक्टर्स और एनवायरमेंटल फैक्टर्स। जैसे बहुत लंबी बहस है और बहुत पुरानी एक बहस है कि हेरिडिटरी फैक्टर्स जो हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं इंसान की पर्सनैलिटी को स्टेबल करने में या उसकी डेवलपमेंट के लिए, या एनवायरमेंटल फैक्टर्स इंपॉर्टेंट हैं। तो रिसर्चर्स जो हैं और एजुकेशनिस्ट और साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो यही कहते हैं कि दोनों की इंपॉर्टेंस अपनी जगह पे है। हेरिडिटरी फैक्टर्स जो हैं, जैसे जीन्स में जो आप खसूसियात लेके आते हैं अपने पेरेंट्स से, अब उसमें जो है अच्छी सेहत और उसके साथ जीन्स की कैरेक्टरिस्टिक्स भी होती हैं, उसमें आप कद, वज़न और बॉडी स्ट्रक्चर और यहाँ तक कि अपने पेरेंट्स की तरफ से जो है साइकोलॉजिकल जो उनकी हेल्थ है या वेल बीइंग है वो भी आप अपने पेरेंट्स से लेके आते हैं। तो हेरिडिटरी फैक्टर्स जो हैं ये जो इनको तब्दील करना तो मुश्किल होता है, लेकिन यह है कि उसके साथ अगर प्रॉपर एनवायरनमेंट जो है वो प्रोवाइड कर दिया जाए तो हेरिडिटरी फैक्टर्स के जो हैज़र्ड्स होते हैं उसको हम अपने अच्छे एनवायरनमेंट प्रोवाइड करके उसको ओवरकम कर सकते हैं। अब हेरिडिटरी फैक्टर्स जो हैं उसमें देखिए हर शख्स की जो है डेवलपमेंट की रफ़्तार भी मुख्तलिफ़ होती है और ज़ाहिर है उसकी जो फ़िज़िकल ग्रोथ है वो भी मुख्तलिफ़ होती है, चाहे वो एक ही घर में रहने वाले बहन भाई क्यों ना हो। तो हेरिडिटरी फैक्टर्स जो हैं, अब देखिए किसी की अब जो एक नॉर्मल ग्रोथ है वो तो उन्हीं जन जनरल प्रिंसिपल्स के साथ ही गवर्न हो रही होती है। अब एक चार साल के बच्चे की अगर अगर हाइट है तो उसको इतना बढ़ना चाहिए और उसके साथ जो है आ, बाकी दूसरा चार साल का बच्चा जो है उसकी हाइट उतनी क्यों नहीं है, इसके बारे में हम इसलिए परेशान हमें नहीं होना चाहिए क्योंकि बच्चे जब हेरिडिटरी फैक्टर्स लेके आते हैं, जीन्स में अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स लेके आते हैं, तो वो कद, वज़न जो है ये सारी चीज़ें अपनी जीन्स में लेके आते हैं। अच्छी शक्ल का होना, अच्छे रंग का होना, या जैसा भी स्किन कलर है या स्किन टोन है, ये सारी चीज़ें वो अपनी जीन्स में लेके आते हैं। तो अब बाज़ औक़ात यहाँ तक रिसर्च की गई और देखा गया कि बच्चे जीन्स में जो है वो एटीट्यूड्स भी लेके आते हैं, एप्टीट्यूड्स भी लेके आते हैं। अगर बाप डॉक्टर है तो बच्चे में हो सकता है वो एप्टीट्यूड जो है वो उसका हेरिडिटरी फैक्टर के तौर पे भी सामने आ सकता है। इंटेलिजेंस वो अपने पेरेंट्स से लेके आते हैं। तो ये सारी जो फैक्टर्स हैं, जब ये बच्चों में मुख्तलिफ़ चीज़ें नज़र आती हैं तो बच्चे जो हैं बाज़ औक़ात एक दूसरे को देख के खुश भी होते हैं और जेलस भी होते हैं। तो ये डेवलपमेंट में जब वो फिर एक दूसरा एक गोरे रंग का बच्चा अब दूसरे कम रंग वाले बच्चे को जो है वो उसको मजाक उड़ाएगा तो उसकी बच्चे की डेवलपमेंट जो साइकोलॉजिकल है वो बड़ी डिस्टर्ब होती है। तो हेरिडिटरी फैक्टर का मतलब ये है कि हम जब अपनी फ़िज़िकल ग्रोथ जो है वो अपनी मुख्तलिफ़ जीन्स में से खसूसियात लेके आते हैं तो वो वाली खसूसियात जो हैं वो भी बच्चे की डेवलपमेंट पे बड़ी असरअंदाज़ होती हैं। तो बच्चे जो हैं वो अपनी उन खसूसियात की वजह से अच्छी डेवलपमेंट की तरफ या पॉजिटिव माइंड के साथ चलते हैं, या फिर वो जो है उन हेरिडिटरी जो एटीट्यूड्स हैं या उनकी हेरिडिटरी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसकी वजह से जो है पॉजिटिव वेलबींग की तरफ भी जाते हैं। इसी तरह से जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं ये बड़े डेवलपमेंट पे असरअंदाज होते हैं। एनवायरनमेंट सबसे पहले घर का एनवायरनमेंट है, फिर गली मोहल्ले का एनवायरनमेंट है, फिर आपके स्कूल कॉलेज का एनवायरनमेंट है, और ये सारे एनवायरनमेंट जो हैं मिल के इंसान की पर्सनैलिटी को डेवलप करते हैं। तो होम एनवायरनमेंट जो है अगर पेरेंटल कॉन्फ्लिक्ट हो तो यकीन कीजिए बच्चे बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल इम्बैलेंस का शिकार हो जाते हैं। और ये जो तोड़ फोड़ करने वाले बच्चे हैं ये असल में घर में से निगलेक्टेड बच्चे होते हैं। जब इनको घर में अटेंशन नहीं मिलती और बच्चे चूँकि पेरेंट्स को अपना मॉडल समझते हैं, तो इसलिए जब उनका वो जो मॉडल है जब वो ठीक नहीं होता तो वो फिर अपनी गाइडेंस के लिए बाहर की तरफ देखते हैं। अब बाहर में कौन उनके साथ कितना मुखलिस होगा ये हमें नहीं पता। तो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स में बच्चे पीसफुल उसी सूरत में होते हैं जब उनको घर में बहुत मोहब्बत और तवज्जो के साथ रखा जाए, घर में उनकी डेवलपमेंट और ग्रोथ के दौरान बाकी बहन भाइयों के साथ कंपैरिजन ना किया जाए, बच्चे को लोगों के सामने जो है वो शर्मिंदा ना किया जाए और बच्चे के साथ बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस जो हैं पेरेंट्स ना बना लें, बल्कि बच्चे की जो क्वालिटीज़ हैं और जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जो उसकी इंटेलिजेंस है, उसके मुताबिक अगर आप उसके साथ एक्सपेक्टेशंस रखें तो बच्चे कभी भी जो है वो डाउन फील नहीं करते। लेकिन जब आप हाई एक्सपेक्टेशंस एक बच्चे के साथ रखते हैं और वो उन एक्सपेक्टेशंस को मीट नहीं कर पाता, तो फिर ये होता है कि बच्चे जो हैं वो उनकी सेल्फ़ इस्टीम डाउन हो जाती है और वो जो है वो अपने आप को लूज़र समझना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए ये वो वाली चीज़ें हैं जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं कि जितना भी किसी के घर और स्कूल का माहौल जो है वो अच्छा होता है, बच्चा उतना ही पीसफुल और पॉजिटिव होता है। इसलिए ये दो फैक्टर्स जो हैं ये डेवलपमेंट के लिहाज से स्टडी करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। इसके अलावा जो अगला फैक्टर है वो होम एनवायरनमेंट, जैसे मैंने अभी डिस्कस कर लिया है, और कल्चरल फैक्टर्स हैं, यानी इन्वायरमेंट के अंदर ही मैंने होम एनवायरनमेंट को डिस्कस किया है कि होम एनवायरनमेंट जो है ये बच्चे की पर्सनैलिटी की बेस फ्राहम करने में बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि घर से बाहर निकल के बच्चे ने बाकी लोगों के साथ जब एडजस्ट करना है, जब वो घर में पूरी तवज्जो के साथ पला है, उसको बड़ी अच्छी जो है केयर मिली है पेरेंट्स से, तो ज़ाहिरी बात है उसके शख्सियत में झोल नहीं रहेगा, उसकी शख्सियत में कोई कमी नहीं रहेगी और वो वेल एडजस्टेड होगा सोसाइटी में जाके। तो होम एनवायरनमेंट इस लिहाज से बच्चे के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसी तरह से कल्चरल फैक्टर्स हैं। अब कल्चर जो है वो क्या है? Culture is a study of beliefs, values and ideas of the society. तो कल्चरल फैक्टर्स ये हैं कि अगर घर में से उसने ये सबक पढ़ा है, पेरेंट्स उसको सिखा रहे हैं ये सोसाइटी बड़ी बुरी है, सोसाइटी जो है ये बिल्कुल अच्छी नहीं है, बाहर जाओ तो तुम जिस तरीके से भी तुम अपना काम निकलवा सकते हो तुम्हें निकलवाना चाहिए, सोसाइटी जो है झूठ बोलती है तुम्हें भी झूठ बोल लेना चाहिए। तो बात यह है कि कल्चरल नॉर्म्स, वैल्यूज़ और बिलीफ्स जो हैं, जब आप अपने बच्चे को जिस तरह से आप कम्युनिकेट करेंगे, बच्चा उसी तरीके से आगे रिस्पॉन्ड करता है सोसाइटी को जाके। तो इसलिए ये कल्चरल बिलीफ्स जो हैं और ये जो नॉर्म्स और वैल्यूज़ हैं, ये बच्चे को शुरू से ही चाइल्डहुड से ही सिखाना शुरू कर देने चाहिए कि आपकी सोसाइटी में क्या चीज़ अच्छी समझी जाती है, कौन सी चीज़ बुरी समझी जाती है। हमारी जो मज़हब की जो वैल्यूज़ और कोड ऑफ लाइफ जो है वो दिया गया है, वो बच्चे को शुरू से ही आप समझाना शुरू करें कि ये जो हमारी वैल्यूज़ हैं ये अनचेंजेबल हैं और ये जो है ये हमेशा जो है कि क़यामत तक वही वैल्यूज़ रहेंगी। सच बोलना आज भी उतना ही अच्छा है जितना कल था। ना हम सच को तब्दील कर सकते हैं, ना हम बाकी जो इस्लामिक वैल्यूज़ हैं उनको चेंज कर सकते हैं। तो इन बेसिस के ऊपर बच्चे की जो है तरबियत होनी चाहिए, तब कल्चर में जाके वो है अपना हिस्सा जो है वो अच्छी तरह से परफॉर्म कर सकता है। इसी तरह से आगे सोशियो इकनॉमिक स्टेटस है। अब सोशियो इकनॉमिक स्टेटस देखें देखें ना, बहुत अमीर, फिर मिडिल क्लास और फिर गरीब। सोशियो इकनॉमिक स्टेटस की बेस के ऊपर भी बच्चे के अंदर जो है बड़े कॉम्प्लेक्सेस आ जाते हैं। तो सोशियो इकनॉमिक स्टेटस भी बच्चे की डेवलपमेंट जो है उसको बड़ा डिस्टर्ब करता है, उसके पैटर्न्स को डिस्टर्ब करता है, उसकी इमोशनल डेवलपमेंट, उसकी मेंटल डेवलपमेंट जो है, और इवन यहाँ के फ़िज़िकल डेवलपमेंट अगर उसकी अच्छी जो है अपब्रिंगिंग नहीं हुई, अच्छी खुराक नहीं मिली उसको, अच्छा इन्वायरमेंट नहीं उसको मिला, तो सोशियो इकनॉमिक स्टेटस की वजह से पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते थे, तो जिसकी वजह से वो उसको अच्छी तालीम और अच्छी चीज़ें नहीं प्रोवाइड कर सके, उस फ़र्क की वजह से भी बच्चे पीछे रह जाते हैं और सोशियो इकनॉमिक स्टेटस के कॉम्प्लेक्स की वजह से भी डेवलपमेंट जो है वो बड़ी डिस्टर्ब होती है। इसी तरह से नॉर्मेटिव इन्फ्लुएंसेस क्या हैं? अब नॉर्मेटिव इन्फ्लुएंसेस ये हैं कि बच्चा जो है कुछ तब्दीलियाँ जो तबन आ रही होती हैं, जैसे मेचोरेशन आ रही है, उसको तो हम स्टॉप नहीं कर सकते। अब उस मेचोरेशन के नतीजे में जो तब्दीलियाँ आ रही होती हैं उसके मुताबिक रिस्पॉन्ड करना जो है वो हर बच्चे का रिस्पॉन्स डिफरेंट होता है। तो ये तब्दीली जैसे अब जैसे जैसे मेचोरेशन हो रही है वैसे वैसे जो है बच्चे बड़े होते जा रहे हैं। तो एक वैसे पहले जो बच्चा बच्चा था, फिर वो टीन एज में गया, फिर वो अडल्टहुड की तरफ चला गया एडोलेसेंस के बाद, तो वो तब्दीलियाँ इंसान को ज़हनी तौर पर तस्लीम करनी चाहिए। ये नहीं समझना चाहिए कि मैं इतना खूबसूरत था जवानी में, अब मेरे साथ ये क्या हो गया, मैं किस किस्म का लगना शुरू हो गया हूँ। तो नॉर्मेटिव का मतलब है कि जनरल चेंजेस जो भी इंसान की पर्सनैलिटी में आती हैं उसके साथ एडजस्टमेंट जो है वो भी डेवलपमेंट के लिए बड़ी ज़रूरी है। अब जैसे जनरल पैटर्न्स मैंने बताया कि हर इंसान में जो पर्सनैलिटी के लिहाज से और स्टेज के लिहाज से तब्दीली आ रही होती है वो हर इंसान में आ रही होती है। तो ये जनरल पैटर्न्स हैं, नॉर्मेटिव पैटर्न्स हैं जिसके साथ बच्चे को एडजस्टमेंट सिखानी चाहिए। हर स्टेज के मुताबिक क्या रिक्वायरमेंट्स हैं ये उसको सिखाना चाहिए। इसके अलावा जैसे आ, कुछ और किस्म की जो चीज़ें आ जाती हैं, जैसे फ्लड है या इस तरह से मुल्क में जो है वो बहुत ज़्यादा मुआशी बहरान आ गया है, तो ये भी असरात जनरली ही लोगों के ऊपर होते हैं, उससे भी बच्चे बड़ा असर लेते हैं और वो उनकी डेवलपमेंट डिस्टर्ब होती है। फिर उसके बाद जो है न्यूट्रिशनल मैंने डिस्कस कर लिया है, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग की तरफ आते हैं। न्यूट्रिशनल का मतलब है अच्छी न्यूट्रिशन जो है वो बच्चे को देनी चाहिए और उसके साथ जो है उसकी डेवलपमेंट बेहतरीन होती है। बचपन से लेके आगे तक अच्छी खुराक मिली हो तो बच्चे बहुत ज़्यादा अच्छा जो है वो फ्लरिश करते हैं। एजुकेशन एंड ट्रेनिंग ये भी एक बेसिक नीड है। बच्चे को जो है अच्छी तरबियत और अच्छी एजुकेशन फ़राहम करना ये पेरेंट्स का एक फ़र्ज़ है और बच्चे का बुनियादी हक़ है। तो ये स्टेट की भी ज़िम्मेदारी आती है, ये पेरेंट्स की भी ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चे को इस माशरे का कारामद फ़र्द बनाएं, किस तरह से उसको अच्छी तालीम और तरबियत फ़राहम करके। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं ये बच्चे की डेवलपमेंट पे असर अंदाज़ होते हैं। इसलिए इन तमाम फैक्टर्स को मद्देनज़र रख के बच्चे की डेवलपमेंट जो है वो उसकी वो प्लान करना चाहिए।